दोस्तो गूगल एक ऐसा सब्द जिसे दुनिया में सबसे जादा लोग जानते हैं 1998 में सुरू होने का बाद ये सर्चिंजन जल्दी ही लोगों की जिन्दगी का एमिसा बन गया यदि ये कम्पीटर वोकता इंटरनेट पर किसी भी तरह की जनकारी चाता है तो उसे सबसे पहले गूगल की याद आती है गूगल के नाम पर कई तरह के कवीता है और कहीं कहानी बनी हुई है कुछ लोग तो गूगल को गूगल देव तक कहते हैं एक कामदार ना है कि गूगल सब कुछ जानता है तो क्या आप गूगल के बारे में कुछ ऐसी बाते जानना चाहेंगे जेना जानने के बाद आप भी कैसे केंगे कि गूगल के बारे में सब कुछ नहीं साही फिर भी काफी कुछ जानते हैं तो आईए जानेंग हम इस वीडियो में गूगल के कुछ रोचक बातें हेलो दोस्तो मेरा नाम है आलोग और स्वागत आपके आज की नई वीडियो में पूरी दुनिया में इस्वाल किये जाना वाला सर्च इंजन गूगल को टैनफोर्ड उनिवर्सिटी में सोध करने वाले लेरी पेज और सेर्गी बिरेन ने बनाया था गूगल के आने से पहले याहू और एमेसें साच इंजन का इपियोग होता था लेकिन गूगल के आने के कुछ समय बाद ही गूगल ने बारी लोग फिरता हासिल कर ली और नमबर एक पर आ गए डोमेन रिश्टर करने से पहले ही इसे गूगल का नाम दिया गया दरसल गूगल असल में गूगल की गलत स्पहलिंग है गूगल एक बेहदी बड़ी संक्या जिसमें सो सुनने लगते हैं गूगल का नाम डोमेन पहले ही बिक चुका था इसलिए इसे गूगल का नाम देना पड़ा आयम फिली लग्की पर किलिक करते ही आप गूगल के अब तक के सारे लोगों और तस्वीरे देख सकते हैं की स्टोरे समता जैसे सुवदाओं के कारण इमेल सर्विस लोगों के भी जल्दी लोग प्रिया हो गया गूगल कंपनी विग्यापन के हर साल 20 मिलियन डॉलर कमाती है साल 2014 में गूगल की कुछ संपत्ति का 89 परसेंट विग्यापन से आया था कभी आपने ध्यान दिया है जब गूगल पर आज क्यू सर्च करते हैं तो गूगल का पेज थोड़ा सा दाया जुग जाता है गूगल का सर्च इंजन 100 मिलियन गीगाबाइट का है इतना डाटा अपने पास सेव करने के लिए 1 टेराबाइट की 1 लाग ड्राइव की जरूरत होगी गूगल ने एंडरोइट कंपनी को 2005 में खरीदा था एंडरोइट फोन की लोग पिरता इतनी अधिक है कि लगवग 80% समार्ट फोन पर एंडरोइट का इस्तमाल किया जाता है इसका अभी प्राइए है कि हर 10 फोन में से 9 फोन एंडरोइट पर चलते हैं गूगल ने अपनी पहली टूइट कंप्यूटर की भासा बाइनरी में की थी जिसमें 0 से 1 का इस्तमाल किया जाता है अंगरेजी में इसका मतलब है I am feeling lucky आज के वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में